पिछली बार जिया कि थे नवलगढ़ से निर्दलीय खड़ा हुआ हा बी के बाद में भी मतलब खूब लोगों को समर्थन मिले हो, बहुत सा वोट थाने बहुत ज़्यादा वोट मिला। ई बार bjp थाने टिकट दी है तो एक विश्वास के साथ में, तो ई बार क्या लगे नवलगढ़ में बदलाव देख रहे हो?
नवलगढ़ में ही के पूरा प्रदेश में बदलाव है और उन्नीस सौ बावन से लेकर आज तक नवलगढ़ में कमल को फूल खिलो को नहीं, जो अब की बार खिल जाएगो।
अब की बार खिल जाएगा। अच्छा, कि यहाँ बताओ कि जो भाई योजना भी congress सरकार निकाली ही, तो भाई योजना मतलब बताया जा रहा है कि लोगों के द्वारा कि भाई चुनाव के टाइम पर ही आवे हैं, बाद में मतलब आपको कोई महत्व को नहीं।
ए तो इन गहलोत साहब की जो योजना है और जो जनता को लाभ देते हैं वो लास्ट के छः महीने देते हैं, साढ़े चार साल तक तो गुली रहता है सारा काम।
साढ़े चार साल।
हाँ, इनका बंद ही रहता है, बस वो लास्ट में एक तरीके से जनता को इस मानस चेंज करने के लिए कि बाकी अब जनता ने मानस बना लिया, चाहे घना सोनो ही भेज दे, बस जनता bjp के साथ रहेगी, परिवर्तन चाह रही है, भ्रष्टाचार से तंग आएगी।
तो जो मतलब एक गरीब परिवार को जो है बच्चों है वो पढ़ाई करे है और जो परिवार सक्षम नहीं है पढ़ाने के लिए तो उन्हें मतलब लोन लेके पढ़ाया जाए है, फिर वह पेपर लीक हो जाए, भी के ऊपर क्या बोलोगे?
वह जगह बच्चा है, बच्चा किसान का, गरीब का, मजदूर का, सब अपनी मेहनत करके और सारे बच्चे घर परिवार से एक एक रुपए जुटा करके वो तैयारी करने कोचिंगों में जाते हैं। और इनके साथ इतना जीवन के साथ इतना खिलवाड़ हुआ है राजस्थान के अंदर, इस congress राज के अंदर, कि नौजवान की कोई सुनने वाला ही नहीं है। इतनी बार आए दिन जब पेपर देखकर बाहर आते ये लगता है कि पेपर लीक हो गया, तो इसके लिए नौजवान खड़ा परिवर्तन लाने के लिए भारतीय जनता पार्टी पे विश्वास करके खड़ा है।
तो सुनो है कि मतलब नवलगढ़ में अमित शाह जी हैं, वह भी आ रहे हैं, तो वहाँ के लिए क्या स्पेशल तैयारी करी जा रही है?
नवलगढ़ में अमित शाह जी आ रहे हैं। नवलगढ़ पे पहले से ही भारतीय जनता पार्टी की और केंद्र की पूरी नज़र है कि भाई नवलगढ़ में आज तक कमल क्यों नहीं खिला, और यहाँ के बदराना जोड़ की, यहाँ के नवलगढ़ के गुंडाराज की, किसानों के साथ सीमेंट फैक्ट्री में जो ज़मीनों में रेटें कम मिली, ये चर्चाएं, नौजवानों को वहाँ सीमेंट फैक्ट्री में रोज़गार नहीं मिला, यहाँ का पर्यटक स्थल, पर्यटक खूब आते थे, ये सब चीज़ें ख़त्म हुई है नवलगढ़ में, और ये सारी ऊपर तक सब पता है। तो इसलिए अमित शाह जी का खुद का मन था कि मैं नवलगढ़ आऊँ और वो 21 तारीख को एक बजे नवलगढ़ पधारेंगे।